नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका R9 TV में और मैं हूँ आपके साथ प्रीती चोहान तो इस वक्त की बड़ी खबार जो निकल कर आ रही है बिहार के मुख मंतरी और JTU के रश्च्व धाक्ष नितिश कुमार को चुनाव आयोग की तरफ से बड़ा जटका लगा है बिहार के सियम नितिश कुमार को चुनाव आयोग से लगा बड़ा जटका जारखंड विधानसभा चुनाव से पहले जेटी यू को लग चुका है बड़ा जटका चुनाव आयोग ने जारखंड में जेटी यू के सिंबल को फ्रीज कर दिया है जारखन में J.U. अपने सिंबल पर अब नहीं लड़ पाएगी विधान सबाद चुनाव जारखन मुक्ती मोचा की शिकायत पर J.U. का सिंबल फ्रीज कर दिया गया जारखन मुक्ती मोचा ने 24 जून को चुनाव आयोग में अर्जी दी थी बताया जा रहा है कि जारखन मुक्ती मोचा की तरफ से 24 जून को J.U. के चुनाव चिन्ह के खिलाफ अर्जी दी गई थी जिसमें कहा गया था कि J.U. का चुनाव चिन्ह जोकी तीर है और जारखन मुक्ती मोचा का चुनाव चिन्ह जोकी धनुश है दोनों को लेकर जारखंड के जो मतदाता है यानि वो भ्रमित हो जाते हैं ऐसी भावना उनमें देखी गई थी इसको लेकर जारखंड मुक्ती मोचा की तरफ से जेडियू के चुनाव चिन्ध को फ्रीज करने की अरजी दी गई थी जिस पर अब चुनाव आयोग ने बड़ा फैसला लेते हुए ठारखंड के विधान सभाद चुनाव में जेडियू के चुनाव चिन्ध को फ्रीज कर देने के बाद मितीश कुमार की मुश्किले अब और कितनी बढ़ जाएंगी यह देखना काफी खास होगा पलपल की अपडेट्स के लिए बने रहे आरनाई टीवी के साथ